नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा तीसरी विषय हिंदी, हिंदी विषय में बच्चों आज हमारा पाठ आठ पर्यावरण बचाओ, ये कविता है बच्चों। इस कविता के कवि हैं अशोक अंजुम जी। तो चलो बच्चों हम ये कविता पढ़ते हैं। पहले हम कविता पढ़ेंगे, उसके बाद मैं इसका अर्थ आपको बताऊंगी। ठीक है बच्चों, तो चलो हम अब कविता पढ़ना शुरू करते हैं। जल के बिना जिंदगी कैसे चल पाएगी बोलो, नदियों में कचरा मत डालो, जहर न इनमें घोलो, कहर न इन पे ढाओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी। पेड़ हमारे जीवन साथी, पेड़ हमारे जीवन दाता, पेड़ों से है इंसानों का सास सास का नाता, इन्हें न तुम कटवाओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी। गैसें घोल घोल कर तुमने कर दी हवा विषैली, आसमान की उजली चादर अब है मैली मैली। अरे होश में आओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी, पर्यावरण बचाओ। बहुत सुंदर कविता है। इस कविता के माध्यम से कवि हमें संदेश दे रहे हैं कि आप लोग अपने आसपास के पर्यावरण को बचाओ, उसे दूषित मत होने दो। ठीक है बच्चों, तो चलो अब हम एक एक पंक्ति का अर्थ देखेंगे। जल के बिना जिंदगी कैसे चल पाएगी बोलो, नदियों में कचरा मत डालो, जहर न इनमें घोलो, कहर न इन पे ढाओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी। इस कविता के माध्यम से कवि कह रहे हैं कि पानी के बिना हम जिंदा नहीं रह सकते हैं, जल के बिना जिंदगी कैसे चल पाएगी बोलो। पानी के बिना हम जिंदा नहीं रह सकते हैं, पानी के बिना जिंदगी नहीं चल पाएगी। नदियों में कचरा मत डालो। कवि कहते हैं कि पानी के बिना जिंदगी नहीं चल पाएगी, इसलिए नदियों में कचरा मत डालो। कचरा डालकर इन नदियों को तुम इसमें जहर ना घोलो, इसे विषैला ना बनाओ।
साथ ही नदियों पर कोई भी कहर मत ढाओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी। मेरे साथी, आप लोग आइए और पर्यावरण की रक्षा करिए, इन्हें बचाइए। पेड़ हमारे जीवन साथी, पेड़ हमारे जीवन दाता, पेड़ों से है इंसानों का सांस सांस का नाता। इन्हें न तुम कटवाओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी। इस कविता के माध्यम से कवि कहते हैं, जो पेड़ हैं ये हमारे जिंदगी के साथी है, इनके कारण ही हम जिंदा रहते हैं। पेड़ों से हमें प्राणवायु मिलती है, हमें फल मिलते हैं, फूल मिलते हैं और पेड़ से हमें लकड़ी भी मिलती है। पेड़ों से हमें बहुत सारी चीजें मिलती है। ये जो पेड़ है ये हमें शुद्ध हवा देते हैं, जिससे हमें सांस लेने में आ, आसानी होती है। बच्चों, ये जो पेड़ है ना, ये हमें ऑक्सीजन देते हैं, जो हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो इस कविता के माध्यम से कवि कह रहे हैं कि ये जो पेड़ है ये हमारे जीवन साथी है, हमारे जीवन दाता है। इसे तुम मत काटो, इन पेड़ों से हमारा सांसों का नाता है। ये पेड़ जो हवा चलती है उससे हम सांस लेते हैं। इन पेड़ों को तुम मत कटवाओ, इनकी तुम रक्षा करो, पर्यावरण बचाओ साथी। आओ दोस्तों, हम सब मिलकर पर्यावरण को बचाए। गैसें घोल घोल कर तुमने कर दी हवा विषैली, आसमान की उजली चादर अब है मैली मैली। अरे होश में आओ साथी, पर्यावरण बचाओ, पर्यावरण बचाओ साथी, पर्यावरण बचाओ। इस कविता के माध्यम से कवि कहते हैं कि जो हमारा ये जो हमारा वातावरण है, हमारा जो आकाश है, वो पहले कैसे था? एकदम उजली चादर की तरह था। अब वो कैसा हो गया है? मटमैला हो गया है। क्यों हो गया है? क्योंकि ये कारखानों से निकलने वाले धुओं के कारण पूरा जो आसमान है ये मटमैला सा हो गया है। ये जो धुआं निकलता है ना बच्चों, इस धुएं की जहरीली हवा से पूरा वातावरण दूषित हो जाता है। जो हमारा आकाश आसमान जो एकदम स्वच्छ उजली चादर की तरह दिखता है, वो भी मैला मैला सा हो गया है। हे इंसान, अब सब लोग होश में आ जाओ और पर्यावरण को दूषित होने से बचाओ।
बच्चों, इस कविता के माध्यम से कवि हमें संदेश दे रहे हैं कि हम सभी लोगों को एक साथ आकर पर्यावरण की रक्षा करनी चाहिए, उसे दूषित होने से बचाना चाहिए। बच्चों, जो काम हम कर सकते हैं हम वो तो ना करें। बहुत लोग क्या करते हैं, नदियों में जाकर कचरा डाल देते हैं। जैसे पूजा किया, फूल सूख गए, आप जाते हो नदी में डाल देते हो, उससे हमारी नदियों का पानी दूषित होता है। जो कारखाने से निकलने वाले केमिकल है वो नदियों में छोड़ दिए जाते हैं। ये सब नहीं होना चाहिए। इन सब कारणों से नदियां दूषित हो रही है। कारखानों की वजह से जो हमारा वातावरण है वो दूषित हो रहा है। तो कवि हमसे कह रहे हैं कि हमें प्रदूषण नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने पर्यावरण की रक्षा करनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो बच्चों स्वाध्याय में तो कुछ नहीं है, लेकिन मैंने कुछ प्रश्न आपके लिए बनाए हैं, वो मैं आपको दिखाती हूँ। प्रश्न पहला, जिंदगी किसके बिना नहीं चलेगी? तो इसका उत्तर है, जिंदगी जल के बिना नहीं चलेगी। हमारा प्रश्न दूसरा, कचरा कहाँ ना डालने के लिए कहा गया है? तो इसका उत्तर है, कचरा नदियों में ना डालने के लिए कहा गया है। हमारा प्रश्न तीसरा, हमारे जीवन साथी कौन है? तो इसका उत्तर, हमारे जीवन साथी पेड़ हैं। प्रश्न चौथा, पेड़ों से इंसान का कौन सा नाता है? तो इसका उत्तर, पेड़ों से इंसान का सांस सांस का नाता है। अगला प्रश्न बच्चों पांचवा, कवि किसे ना कटवाने के लिए कहता है? कवि पेड़ों को ना कटवाने के लिए कहता है। हमारा अगला प्रश्न है बच्चों छठा, हवा विषैली कैसे हो गई है? उत्तर, हवा विषैली गैस घोल घोल कर हो गई है। हमारा प्रश्न सातवां और आखिरी प्रश्न, कवि किसे होश में आने के लिए कहता है? उत्तर, कवि लोगों को होश में आने के लिए कहता है।
कवि लोगों को होश में आने के लिए कहता है। तो बच्चों, यहाँ पर हमारी ये पाठशाला समाप्त होती है। आप लोगों को ये कविता अपनी कॉपी में लिखना है, ये प्रश्न उत्तर भी लिखना है और इस कविता को याद करना है। ठीक है बच्चों, तो जो हमारी आज की पाठशाला है वो यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। अगर आप मेरी पाठशाला देखते हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो घंटी का चित्र है उसे ऑन कर दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप सभी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सको। ठीक है बच्चों, बच्चों प्लेलिस्ट में जाकर आप कक्षा तीसरी के सभी वीडियो देख सकते हो। ठीक है बच्चों, प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट का लिंक मैं नीचे दे दूंगी। ठीक है, अब मैं अपनी पाठशाला यहीं समाप्त करती हूँ। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।